Welcome to Radisson Route online classes by Radisson The School Jewar. Good morning student, I am Parul Yadav, teacher of class second, Radisson The School. Student, अभी तक हमने पार्ट वन, पार्ट दो और पार्ट तीन, ये तीन चैप्टर कंप्लीट किए हैं। आज हम पार्ट चार, पाठ का नाम है नया आइडिया, ये पढ़ेंगे और समझेंगे। ये बहुत अच्छा सा आइडिया है, इस बच्ची के दिमाग में आया है, तो उसके बारे में ये सारा कुछ चैप्टर है। तो आप बहुत ध्यान देके और बड़े मज़े से इसको रीड करेंगे। चलो, नाम क्या है पाठ का? नया आइडिया। वह रंग भरने में कितना मज़ा आता है और चित्र कितना अच्छा लगने लगता है। यहाँ पे ये इसमें पेंटिंग में कलर कर रही है और इसको इतना मज़ा आ रहा है, वो कह रही है कि चित्र कितना अच्छा लगने लगता है, रंग भरने के बाद चित्र कितना अच्छा लगने लगता है। अब यहाँ पे इसने कुछ सोचा, ये कुछ सोच रही है, फिर आगे बोल रही है, मैडम कहती है नया नया कुछ करो, नई बातें सोचो। अब यहाँ पे ये क्या सोचा इसने, मैडम कहती हैं नया नया कुछ करो, नई बातें सोचो, क्या करूँ नया। अब वो बोली क्या करूँ नया, हाँ एक आइडिया आया, हाँ एक आइडिया आया। अब उसके दिमाग में एक आइडिया आ चुका है। दादी माँ के बाल सफ़ेद, उसने सोचा दादी माँ के बाल सफ़ेद हो गए हैं, दादी माँ के बाल सफ़ेद हो गए हैं, आज जब वे सो जाएंगी, आज जब वे सो जाएंगी तो उनके बालों में ब्रश से काला रंग कर दूंगी। उसने क्या सोचा कि दादी माँ के तो बाल है ना सफ़ेद हो चुके हैं, उसमें आज जब वो सो जाएंगी तो मैं ब्रश से है ना उनके बालों को काला कर दूंगी, यानी कि ब्रश से बालों में काला रंग भर दूंगी। अब आगे देखिए, पलंग पर सोई दादी के बालों में काला रंग ब्रश से लगाती लड़की। पलंग पर सोई दादी के बालों में काला रंग ब्रश से लगाती लड़की। यहाँ पे उसकी दादी माँ सो रही है, वो ब्रश से क्या कर रही है, कलर लगा रही है। उसने जैसा सोचा था कि उसकी दादी के बाल सफ़ेद हो चुके हैं, उनको उसको उसे उन्हें काला करना है और उससे ब्रश से कलर लगा रही है।
वाह, दादी तो अब बिल्कुल जवान लग रही हैं। वाह, दादी तो अब बिल्कुल जवान लग रही हैं। उसे बड़ा खुशी हुई कि दादी अब बिल्कुल जवान लग रही हैं। शीशा लाती हूँ दादी, उठेंगी तो दिखाऊँगी। वो सोच रही है मैं शीशा लाती हूँ और जैसे ही दादी उठेंगी तो मैं उन्हें दिखाऊँगी। रुकिए दादी, जब मैं कहूँ तब आँखें खोलना। उसकी दादी यहाँ पे उठ चुकी हैं। उसने कहा, रुकिए दादी, जब मैं कहूँ तब आँखें खोलना। यहाँ पे वो अपनी दादी को शीशा लाके दिखा रही है, उसकी दादी हंस रही है। अरे यह कौन है, ये कैसे हो गया? दादी एकदम से अपने आप को पहचान नहीं पाई और बोलती है, अरे यह कैसे हो गया, ये कौन है और यह कैसे हो गया? फिर लड़की बोलती है, अब आप मम्मी जैसी ही लग रही हो, अब आप मम्मी जैसी ही लग रही हो। यानी कि उसे उस दादी के बाल काले कर दिए तो उसे लगा वो मम्मी जैसी लग रही हैं। कैसा लगा मेरा नया आइडिया, कैसा लगा मेरा नया आइडिया? उसने पूछा, कैसा लगा मेरा नया आइडिया? अब यहाँ पे पर मेरी गुड़िया, पर मेरी गुड़िया, ये रंग बालों में लगाने का नहीं है। यहाँ पे उसकी दादी ने दोबारा से बोला, पर मेरी गुड़िया, ये रंग बालों में लगाने का नहीं, चित्र में भरने का है, ये पेंटिंग करने का है। सिर पर पानी पड़ते ही यह तो बहकर मेरे मुंह पर आ जाएगा। सर पर पानी पड़ते ही यह तो बहकर मेरे मुंह पर आ जाएगा। यहाँ पे दादी ने उसको बताया कि बेटा ये वाला कलर बालों में लगाने वाला नहीं है, ये कलर पेंटिंग में करने वाला कलर है, चित्र में भरने वाला कलर है। अगर मैं इस पानी सर पे डालूंगी तो ये सारा कलर तुरंत ही बह जाएगा। फिर नेक्स्ट में, ओह सॉरी दादी। अब वो अपनी दादी से सॉरी बोलती है, यह तो मुझे पता ही नहीं था। यहाँ पे वो बोलती है, सॉरी दादी, यह तो मुझे पता ही नहीं था। देखिए वो चित्र में अपनी दादी को सॉरी बोल रही है। फिर उसकी दादी बोलती है, कोई बात नहीं मुन्नी, मैं अभी जाकर सिर धोकर आती हूँ। दादी ने क्या कहा? दादी ने कहा, कोई बात नहीं मुन्नी, मैं अभी जाकर सिर धो आती हूँ। मैं अभी जाकर सिर धो आती हूँ।
मुन्नी फिर से सोचती है, ये आइडिया तो गलत रहा, अब कोई और नया आइडिया सोचूं। उसको लगा अब ये आइडिया तो फेल हो गया, अब वो कोई नया आइडिया सोच रही है। यहाँ पे वो खड़ी होके वो एक नया आइडिया सोच रही है। स्टूडेंट, आपको इनमें से कोई भी एक पिक्चर ड्रॉ करनी है अपनी हिंदी फर्स्ट की नोटबुक में। ये आपका चैप्टर फोर है, इसकी रीडिंग कंप्लीट हो चुकी है। आप इसको बड़ा ध्यान से पढ़िएगा, ये ब, इसमें बड़ा मज़ा आ रहा है पढ़ने में, आपको भी ये बहुत अच्छा लगेगा। आपको मैं पिक्चर भेज दूंगी, इसमें से आपको कोई भी पिक्चर अपने फर्स्ट पेज पर बनानी है। तो चलिए अब इसका हम होमवर्क देखते हैं क्या है। इसमें कुछ कठिन शब्द मैंने आपको दिए हैं। क्लास वर्क है डेट टू पार्ट चार, पाठ का नाम नया आइडिया, कठिन शब्द। मैंने यहाँ पे ट्वेंटी कठिन शब्द आपको दिए हैं जो आपको आपकी नोटबुक में करना है। फर्स्ट है चित्र, सेकंड है अच्छा, मैडम, आइडिया, सफ़ेद, बालों, पलंग, लड़की, बिल्कुल, शीशा, जवान, दिखाऊंगी, रुकिए, मम्मी, खोलना, गुड़िया, भरने, सिर, बहकर जाएगा। ये आपके कितने हैं? ट्वेंटी डिफ़िकल्ट वर्ड हैं स्टूडेंट। आप सबको फर्स्टली आपकी हिंदी फर्स्ट की नोटबुक में फर्स्ट पेज पे पिक्चर बनानी है, उसके सेकंड पेज पे आपको डिफ़िकल्ट वर्ड करने हैं। ये ट्वेंटी डिफ़िकल्ट वर्ड है, ये आपको आज ही आपकी नोटबुक में कंप्लीट करना है और इनको लिखकर अच्छे से प्रैक्टिस भी करनी है। चलिए अब हम पीछे वाले चैप्टर के एक बार आपको क्वेश्चन आंसर रिपीट करा देते हैं। बीरबल से जलने वाले लोग क्या करना चाहते थे? बीरबल से जलने वाले लोग उसे नीचा दिखाना चाहते थे। अकबर क्या बनवाना चाहते थे? अकबर आकाश में महल बनवाना चाहते थे। महल बनवाने के लिए बीरबल ने क्या शर्त रखी? महल बनवाने के लिए बीरबल ने शर्त रखी कि सामान का प्रबंध अकबर को करना होगा। बीरबल तोतों से क्या बुलवाते थे? बीरबल तोतों से क्या बुलवाते थे? ईंट लाओ, पानी लाओ, पत्थर लाओ, चूना लाओ। बीरबल तोतों से क्या बुलवाते थे? ईंट लाओ, पानी लाओ, पत्थर लाओ, चूना लाओ। स्टूडेंट, ये फोर क्वेश्चन आंसर आपको रिवाइज करना है और लर्न करना है और मुझे सुनाना है। ओके, thank okay class, ये आपका चैप्टर फोर है जिसको आपको कंप्लीट करना है। तो थैंक यू क्लास।